तो प्रधान मंत्री के दिल की बात लेकिन अब आपको सुनवा देते हैं कि संघर्ष के दिनों में प्रधान मंत्री कैसे अपने कपड़े प्रेस करते थे यह तमाम बातें उन्हें इस इंटिव्यू में कही है और यह कहानी सुनकर आप समझ जाएंगे कि किन मुश्किल हालात से मोदी आगे निकले हैं और काम्याभी के शिखर तक पहुंचे हैं आपका एक फैशन स्टेटमेंट बहुत बढ़िया है मतलब डाड़ी वाड़ी एक दम सही रखिया हुआ और मतलब कभी कभी मैं देखता हूं आप हाफ स्लीव कुर्था पैंते हैं ज्यादा करके हाफ स् यह फैशन यह जो है यह जो आपकी जो शेविंग और यह सब कया यह मतलता पैशन जो है यह अपने खुदंग किया है या आप ने किसी को आपने बहुत अच्छा सवाल पूशा जैसे मैं बहुत श्ट्रीक हूँ गुं गुसा करता हूं यह जो एक आध शाबी बणाई दरसल क्या है मैं छोटी बैग मेरी जिनगी थी और मैं ट्रावेलिंगी करता लेता था तो मैं देखता था कि एक तो मैं कपड़े खुद धोता था स्यम बना तब तक मैं कपड़े खुद धाया हूँ कभी मैं कपड़े तो फिर मैंने किसी सोचा कि लंबी बाहें लगता हूँ तो मुझे इतना जादा दोना पड़ता है दूसरा मेरे बैग में वो जगा जादा लेता है तो मैंने खुद रही काड़ दिया था अच्छा वो ज कि इब सही है कि मैं धंग से रहना यह मेरी प्रकूरती थी शाद एक कारण यह भी था कि गरीबी के कारण कभी-कभी इंफेरिटी फिल होती थी लोगों के बीच में तो उसको ऊवरकम करने के लिए शाइद साइकोलोजी पड़ी होगी बच्पन में ऐसा मुझे रखता है त पर्रेशे करने के लिएो कुछ था नहीं तो मैं ये बर्तन का जो लोटा रहता है उसमें कोला भरती दहा गर्म कोईला यह और उसी से कपरों को प्रेश करता था अपन के जाता था अभ ज्यूते नहींinden मैरेक मामा एक्दिन आई का घर पर है बताने उनकामन कर गया तो नही मेरे जी जुते ला दिये, तो एक कैनवास के सफेज जुते आयने, छोटे थे, बसाद उसमें तो आट-टास रुपे मिलते होंगे, तो ले आये, तो मैरे थे, थोड़े दिन बे तो गंदे होना शुरू हुगे, तो मैं क्या करता था, क्लासरूम में, सब बच्चे चले जाते थे, मैं रुका रहता था, और टीचर जो ब्लैकबड पर लिखता है न, तो बाद में छोटा चॉक स्टिक का टुकड़ा रह जाता है, वो एसे फैंक देता है, तो मैं उसको इखटा करता था, वो चॉक स्टिक के टुकड़े, वो ले आता था, और हर दिन सूबे, चॉक जोतों पर लगा जाता था, और डेली में आपसे एक बात जानना चाहूंगा, मैंने ये सुना है, जब मैं पिछले साल मैंने ये सुना था, कि जब आप गुजरात से, गुजरात के सीम से आप निकल के आप प्राइम मिनिस्टर जब बने थे, तो आपकी जो जमा पूंजी थी, आपके बैंक में करीबन 21 लाख रुपे थे, और वो 21 लाख आपने अपने स्टाफ की बच्चियों के नाम पे FD या उनको भांट दिये थे, तो आज मैं जाना चाहूंगा, आप नहीं भी जवाब दे सकते हैं, आज आपका बैंक बैलन्स कितना है, एक तो ये आदिये दूरी बात है, आदिये दूरी इसलिए है, कि जब मैं गुजरात से स्केम के रुप में निकला, बैसे मैं मेरा कोई बैक अगाउट नहीं था, स्केम बनने के बाद, एमेले बना तो मेरा तन खाना शुरू हो गया, आपकी बैंक अकाउट नहीं था, एक बच्च्पन में न उन्होंने सब बच्चों को गुलड आपके नाम से पैसा जमा होगा, तो हमने भी बैंक अकाउंट उसमें खिलवा दिया, अब हमारे गुलड में तो कुछ आया ही नहीं, आने वाला कुछ था ही नहीं तो क्या आएगा, तो हम तो कभी पैसा जमा नहीं कराया, आप काउट हैं बैंक में हमारा एकाउंट बना रहा है तो उनको हर साल वो केरी फोरवड करना पड़ता लिखा पर टिकरने पड़ती थी तो वो मुझे ढूंगते रहते थे जिसका बैक अगाउट बन करना इसको बुलाई का से तो साथ 30-32 साल तक वो बना रहा और उनको कहीं पता चला ब तो मेरी बैंक एकाउंट से दुनिया यह रही लेकिन जब मैं स्यम बना एमले बना तो फिर जो वेतन मिलता है वाना शुरू हो गया तब बैंक एकाउंट खुल गया मैंने तो कभी वो देखा नहीं है मेरा स्टाप देखता था जब मैं निकला वहां से तो मैंने उमारे ले देडेना चाहता हूं तो उसमें से मैंने फिर 21 लाख रुप्या दिया स्था ओपजिशन पार्टी में आपके कोई दोस्त हैं बहुत दोस्त हैं बहुत अच्छे दोस्त हैं हम लोग साल में एक दो बार साथ खाना भी खाते हैं आच्छा आपको हरानी होगी और बस यह म ये मम्ता दी दिये, साल में आज भी मुझे एक दो कुर्ते खुद सिलेक करने जाती है, मेरे एक दो कुर्ते बेखती है अच्छा, that is something very big to know about अच्छा, मिठाई भी, बंगला देख्छी प्रदानमंत्री है, शेक अच्छना जी तो मेरा दोरा हुआ तो, ऐसे ही बंगली मिठाईयों की चर्चा चली, तो आज भी वह साल में तीन-चार बार कोई-कोई बंगली नहीं मिठाई होगी है, तो specially ढाका से मुझे बेख देती है अच्छा, मासा क्या हमारे प्रदानमंत्री आम खाते हैं? यह भी उसका क्वेश्चन है कि आम खाते हैं और अगर खाते हैं तो क्या काटके खाते हैं या ऐसे गुटली के साथ खाते हैं? वाश बिजन के ओपर खड़े होके गुटली के साथ आम खाना उसका बदा की कुछ और होते हैं तो मैं जाना चाहूँ कि आम खाते हो से एक तो मैं आम खाता भी हूँ और आम खाना मुझे बहुत पसंद भी है और गुजरात में आम रस की परंपरा भी है लेकिन जब मैं अज़ाइस का जो किसान है बड़ा उदार रहता है कोई खेत में आगणागे खाता है तो कभी रोकता नहीं है चोड़ी करता है तो रोकता है अम के पैड़ पर जो पकी हुए आम थे को खाना में ज्यादा पसंद था यहने उतारने के बाद पकाया हुआ नहीं नेचर्यल को में पकाव हुआ और पूरा का पूरा अजब तब तो हाइजनिक किया कोई समझ भी नहीं थे कि धोना चाहिए ठिकना करना कुछ नहीं समझते थे ऐसा ही अपना कर लेते थे लेकिन बात में चीसे जे बड़े तो कई वराइटियों के विश्चे में जाने लगे आम रस खाने क जादर लगे लेकिन अनुद्रों मुझे कंट्रोल करना पड़ता है अचा अभी फिलान कंट्रोल में मुझे सोचना पड़ता है कि इतना खाओ या ना खाओ लेते खबरों के लिए यूही देखते रही है आज तक और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले